DOE Delhi guest teachers recruitment without experience को भी मौका, Session 2022-23 Fresh Vacancies NEW NOTICE 2023। हाँ जी दोस्तों, कैंडिडेट्स का लंबा इंतजार आखिरकार अब जाके समाप्त हुआ है। नए नोटिस जारी कर दिए गए हैं, विदाउट एक्सपीरियंस को भी मौका आखिरकार दे दिया गया है। Session 2022-23 Fresh Vacancies. हाँ जी दोस्तों, बिल्कुल नई लिस्ट जारी की गई है, बिल्कुल विस्तार से आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखें। और जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो कुछ इस प्रकार से है। जो वेटेज ली जाती है, टेंथ की टेन है, ट्वेल्थ की वेटेज बीस है, ग्रेजुएशन की चालीस, B.Ed की तीस और टोटल सौ। इस सौ में से जो भी कैंडिडेट्स टॉप में होते हैं, इस सौ में से मेरिट प्रिपेयर की जाती है तो उन्हें स्कूल अलोकेट कर दिए जाते हैं। तो दो नोटिस जारी किए गए हैं, बिल्कुल विस्तार से आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने जा रहे हैं। आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर से जरूर देखें और दिल्ली अतिथि शिक्षक भर्तियों से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। दोस्तों ये है सबसे पहली लिस्ट जो कि है फिफ्थ लिस्ट है, allocation of schools to the guest teachers for the post of TGT maths session 2022-23 fresh vacancies. हाँ जी दोस्तों, TGT मैथ्स की फिफ्थ लिस्ट जारी कर दी गई है और भी सब्जेक्ट है जिनकी लिस्ट आई है वो भी आगे आपको प्रोवाइड कराएंगे। सबसे पहले आप ये फिफ्थ लिस्ट देख लीजिए। मैं फिर से बता देता हूँ, चार लिस्ट पहले आ चुकी हैं, पांचवी लिस्ट आ गई है। ये उन कैंडिडेट्स की लिस्ट है जिन्होंने एक भी दिन अतिथि शिक्षक के रूप में कार्य नहीं किया है, बिल्कुल फ्रेश जिन्होंने आवेदन किया था उन्हें मौका दिया जा रहा है पांचवी लिस्ट के माध्यम से। तो आप ये लिस्ट चेक कर लीजिएगा। जनरल कैटेगरी से जो कैंडिडेट हैं जिन्हें मौका दिया गया है, मैक्सिमम जो परसेंटेज है वो है चौहत्तर पॉइंट पाँच चार पाँच जिन्हें स्कूल अलोकेट किए गए हैं। और मिनिमम भी मैं अभी आपको बता देता हूँ, जनरल कैटेगरी अनरिजर्व्ड की यहाँ बात हो रही है। अनरिजर्व्ड कैटेगरी से टोटल कितने कैंडिडेट्स को स्कूल अलोकेट किए गए हैं मैं पूरी लिस्ट आपके साथ शेयर करूँगा। बाकी इनका पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel पर प्रोवाइड करा दिया जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। दो सौ तीन कैंडिडेट हैं जनरल कैटेगरी से, मिनिमम जो कट ऑफ है वो है तिहत्तर पॉइंट सात नौ नौ और ये अलोकेटेड स्कूल का नाम दे दिया गया है। ओबीसी कैटेगरी की जो मैक्सिमम कट ऑफ है वो है सड़सठ पॉइंट नौ नौ छः और जो मिनिमम है वो भी मैं बता देता हूँ, और टोटल कितने कैंडिडेट्स को स्कूल अलोकेट किए गए हैं वो भी मैं अभी आपको बता देता हूँ। टोटल एक सौ पैंतीस ओबीसी कैटेगरी से कैंडिडेट्स को स्कूल अलोकेट किए गए हैं, मिनिमम कट ऑफ है सड़सठ पॉइंट दो दो और ये अलोकेटेड स्कूल का नाम है। एससी कैटेगरी मैक्सिमम जो कट ऑफ है वो है पैंसठ पॉइंट नौ जीरो सात जिन्हें स्कूल लोकेट किए गए हैं। और टोटल मैं बता देता हूँ एससी कैटेगरी से पिचहत्तर कैंडिडेट को स्कूल अलोकेट किए गए हैं। मिनिमम जो कट ऑफ है वो पैंसठ पॉइंट एक सौ छः है। एसटी कैटेगरी से जो स्कूल अलोकेट किए गए हैं वो किए गए हैं टोटल सैंतीस कैंडिडेट्स को। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से स्कूल अलोकेट किए गए हैं पूरे पचास कैंडिडेट्स को। और आपके रोल नंबर और नाम के बिल्कुल लास्ट में अलोकेटेड स्कूल दिया गया है, वहाँ सेवन वर्किंग डेज के अंदर अंदर आपको रिपोर्ट करना होगा और ये सभी डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने होंगे अपने साथ में। ध्यान से ये डॉक्यूमेंट पढ़ लीजिएगा। इसके बाद जो अगली लिस्ट जारी की गई है ये भी फिफ्थ लिस्ट है और ये है TGT नेचुरल साइंस की। हाँ जी दोस्तों, TGT natural science for the session 2022-23 fresh vacancies fifth list जारी कर दी गई है। ये भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। टोटल मैं बता देता हूँ किस कैटेगरी से कितने कैंडिडेट्स को मौका दिया गया है, स्कूल अलोकेट किए गए हैं। जनरल कैटेगरी में जो टोटल कैंडिडेट्स हैं जिन्हें स्कूल अलोकेट किए गए हैं वो हैं पिचासी। ओबीसी कैटेगरी में स्कूल अलोकेट किए गए हैं टोटल अट्ठावन कैंडिडेट्स को। एससी कैटेगरी से स्कूल अलोकेट किए गए हैं चौंतीस कैंडिडेट को। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से स्कूल अलोकेट किए गए हैं तेईस कैंडिडेट को। और ये अलोकेटेड स्कूल हैं, यहाँ सेवन वर्किंग डेज के अंदर अंदर आपको रिपोर्ट करना होगा और ये सभी डॉक्यूमेंट आपको अपने साथ में लेके जाने होंगे। तो दोस्तों दो अलग अलग सब्जेक्ट से जुड़ी हुई फिफ्थ लिस्ट जारी कर दी गई है। अगर आपने अतिथि शिक्षक भर्ती में आवेदन किया था और आपकी ये कट ऑफ है तो आप ये लिस्ट चेक कर लीजिएगा दोस्तों, हो सकता है आपको मौका मिल गया हो, अतिथि शिक्षक के रूप में आपको स्कूल अलोकेट कर दिया हो। और इसके बाद नो वैकेंसी अलोकेशन ऑर्डर जारी किया गया है रिलीव्ड guest teachers के लिए। पहले इनका नाम लिस्ट में आया था पर वो अलोकेटेड स्कूल में गए तो वहाँ वैकेंसी उस समय थी नहीं, मतलब पोस्ट खाली नहीं थी, तो इस सम, उस समय इन्हें ज्वाइनिंग नहीं दी गई थी। तो अब दोबारा से इनका नोटिस जारी किया गया है, तो ये चेक कर सकते हैं। TGT सोशल साइंस से जुड़ा हुआ है और इसी के साथ साथ TGT संस्कृत और पीईटी का भी इसमें दो अतिथि शिक्षक हैं जिन्हें स्कूल अलोकेट किए गए हैं। तो इन्हें फाइव वर्किंग डेज के सेवन वर्किंग डेज के अंदर अंदर अपने अलोकेटेड स्कूल में रिपोर्ट करना होगा। तो ये तो पुराने अतिथि शिक्षकों के लिए नोटिस है और जो ये दो नोटिस हैं ये नए अतिथि शिक्षकों के लिए, मतलब जिन्होंने अंतिम बार जो recruitment आई थी अतिथि शिक्षकों की उसमें आवेदन किया था, उसके अकॉर्डिंग मेरिट के अकॉर्डिंग उसमें जो मेरिट थी उसके अकॉर्डिंग स्कूल अलोकेट किए गए हैं। तो ये दो लिस्ट आप चेक कर लीजिए, TGT नेचुरल साइंस की और जो पहली लिस्ट है वो है TGT मैथ्स की। इन दोनों का पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel पे ही प्रोवाइड करा दिया जाएगा, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, यही जानकारी आप तक पहुंचानी थी वीडियो के माध्यम से। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।